न जागर्ति न निद्राति नोन्मीलति न मीलति अहो परदशा कापि वर्तते मुक्त चेतसः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के सत्रहवें अध्याय का दसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, न जागर्ति न निद्राति, अर्थात न जागता है न निद्रा लेता है। नोन्मीलति न मीलति, अर्थात न नेत्रों को खोलता है न मीचता है। अहो परदशा कापी, अर्थात अहो परम दशा में क्या भी वर्तते मुक्त चेतस, अर्थात रहता है मुक्त चेतना वाला। तो यहाँ पे अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि जो परम दशा में व्यक्ति है वह क्या भी रहता है, वह मुक्त चेतना वाला क्या भी बन जाता है। न तो वह जागता है, न निद्रा लेता है, न नेत्रों को खोलता है, न मीचता है, उसका कुछ रहता ही नहीं। तो ले देखिए यहाँ पे जो बात अष्टावक्र जनक महाराज से कह रहे हैं वो यही है कि जिसकी परम दशा हो गई ना, वह कुछ नहीं में स्थित हो जाता है, उसका जीवन में कोई उद्देश्य नहीं रहता। तो यदि आप इस जीवन में किसी भी व्यक्ति को ये देखते हैं कि उसका जीवन में कोई उद्देश्य है, जीवन में अर्थात सांसारिक कोई उद्देश्य है, तो आप यही समझिए कि सांसारिक उद्देश्य वाला व्यक्ति जो है उसने अभी उसने अभी तत्वबोध प्राप्त नहीं किया। या आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा बोलता है या कुछ भी विषय को लेकर के बोलता है कि संसार में ये अच्छा है और ये बुरा है, इस प्रकार की भाव यदि कोई रखता है सांसारिकता में, मैं आपको भक्ति के परिप्रेक्ष्य में नहीं बोल रहा हूँ, भगवत प्राप्ति के परिप्रेक्ष्य में नहीं बोल रहा हूँ, सांसारिक परिप्रेक्ष्य में जब कोई बोलता है कि ये अच्छा है और ये बेकार है, जैसे मान लीजिए कि ये राष्ट्र अच्छा है और ये राष्ट्र अच्छा नहीं है, या ये विचारधारा अच्छी है ये विचारधारा अच्छी नहीं है, जो इस प्रकार का भाव रखता है, तो आप यही सोच लीजिए कि उसको भी तत्वबोध नहीं हुआ, उसने तत्वबोध प्राप्त नहीं किया, क्योंकि वह जो अच्छा मानता है उसकी ओर चेष्टा करेगा और जिसे बुरा मानता है उससे दूर भागेगा। और यदि वह ऐसा कर रहा है तो उसमें राग द्वेष होगा, और राग द्वेष है अर्थात तत्वबोध नहीं है। जो परम अवस्था वाला व्यक्ति होगा ना, उसमें इस प्रकार का भाव होगा ही नहीं। उसको हर विचारधारा में अच्छा भी दिखाई देगा और बुरा भी दिखाई देगा। उसे लगेगा कि हाँ ये ठीक भी है और बेठीक भी है, ये अच्छा भी है और ये बुरा भी है, दोनों ही है वास्तव में। उसको उसको ऐसा लगेगा, वो हर बात को समझ सकेगा, उसके पीछे क्या है वो समझ सकेगा। कोई व्यक्ति जब कुछ बोल रहा है तो वो बोलने में जो पीछे उसके भाव है उस बात को समझ सकेगा, वो उसको नके नकारेगा नहीं, ये नहीं बोलेगा कि ये तो गलती है, ऐसा नहीं बोलेगा वो, वो समझेगा बात को। हाँ ये बात है, समझ सकता है कि हाँ ये किस प्रकार से अनुचित को बोल रहा है, परंतु कौन सी अच्छाई से उसके भीतर वो आ रहा है उस बात को समझेगा।
तो ले दे के जो समझना है वो यही है कि उसमें कोई उद्देश्य नहीं रहेगा कि मैं जीवन में ये पालूँ या मैं जीवन में वो पालूँ, क्योंकि वो ये जान लेगा कि भाई जीवन में जो भी कुछ पाना है वह वास्तव में कुछ पाना है ही नहीं। यहाँ पे कुछ नहीं पाना ही वास्तव में पाना है, और कुछ यहाँ पे हम पा नहीं सकते। इस जीवन में हम केवल जो पाएंगे वो है कुछ नहीं, कुछ नहीं हम पाएंगे यहाँ पे। तो कुछ नहीं से ही संतुष्ट हो जाओ पहले ही। कुछ पा लोगे तो भी आपसे छूटेगा ही, तो वो पा करके क्या करोगे? अंततः उसके भोगने वाले देवता ही हैं, देवता गण ही भोगेंगे इसको। हमको तो कुछ मिलना मिलाना है नहीं, हमारा तो केवल यहाँ पे <laughs> हमारा तो केवल यहाँ पे क्या होना है, हमारा केवल यहाँ पे बलिदान होना है। तो बलिदान देने वाला जो है वो हम हैं वास्तव में। तो यदि हम उससे जुड़ जाएं, बलिदान देने वाले से जुड़ जाएं, तो बस काम हो गया हमारा। हमने पा लिया जो हमको पाना था कि भाई बलिदान देने वाले हैं हम, तो हम बलिदान ही देंगे, बस वही है, हम भगवान वही हैं। आप ये सोचिए कि भगवान जो है वो क्या करते हैं, क्या भगवान किसी से कुछ लेते हैं? भगवान किसी से कुछ नहीं लेते, सबको देते ही हैं, वो देते ही रहते हैं, देते ही रहते हैं, देते रहते हैं, और खुल के देते हैं वास्तव में। सबको अपना मानते हैं वो, कोई भी ऐसा नहीं है जो उनका नहीं है। गीता में श्री कृष्ण क्या कहते हैं यहाँ पे, गीता में सब कृष्ण यही बोले ना, ममेव अंशो जीवलोके जीवो भूत सनातन। सब जितने भी लोग यहाँ पे हैं सब मेरा ही अंश है, अर्थात मेरे ही हैं वास्तव में। और वो क्या बोलते हैं, न मे न न मे द्वेष्टा न कांक्षति, तो मैं ना तो किसी से द्वेष करता हूँ ना मैं किसी से आकांक्षा करता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं सब मेरे ही हैं वास्तव में। तो ये संपूर्ण जगत जिसका है तो उसके लिए बलिदान ही तो करेगा ना, जो सबसे प्रेम करता है वो बलिदान ही देगा, और क्या करेगा, वो सबके लिए बलिदान ही देगा। प्रेम का जो जो मूल है वह बलिदान ही है, कि बलिदान के द्वारा ही तो आप अपने प्रेम को सिद्ध करते हो ना। यदि आप बलिदान नहीं दे रहे हो तो आपने क्या प्रेम किया? जिससे भी हम प्रेम करते हैं उसके लिए बलिदान देते हैं। तो प्रेम की कसौटी है बलिदान, बिना बलिदान के प्रेम की कोई कसौटी नहीं है। आप बोलो कि मैं प्रेम करता हूँ बलिदान करो मत, तो वो कोई प्रेम नहीं हुआ, वो फिर वो तो वैसे आपका जो है वो आसक्ति ही है वास्तव में, फिर तो आप स्वामी बन रहे हो उसके, प्रेम थोड़ी कर रहे हो। प्रेम करने वाला वो है जो कि बलिदान देगा। तो हमारा बलिदान होना है तो इसको स्वीकार कर लीजिए और यहाँ पे बलिदान ही दीजिए हर चीज़ के लिए। तो यदि हम उस भाव को प्राप्त कर लेते हैं कि हमें हमें कुछ नहीं चाहिए, हम यहाँ पे केवल बलिदान देने आए हैं, बलिदान देंगे, तो कुछ नहीं की अवस्था हो जाएगी। कुछ नहीं की अवस्था ही वास्तव में स्वरूप में अवस्था है। तो आप फिर ईश्वर के साथ में एक हो जाएंगे। और ईश्वर जो है वो ना तो जागता है, ना निद्रा लेता है, ना नेत्रों को खोलता है, ना मीचता है। वो नेत्र बंद करके ही वास्तव में सब कुछ देख रहा है। जैसे कहते हैं ना कि सब कुछ में ही स्थित हो जाता है, तो न किसी जिस उस प्रकार से कुछ नहीं में स्थित हो जाता है। तो मुक्त चेतना वाला जो है इस प्रकार से कुछ भी हो जाता है <laughs> कुछ भी हो जाता है, कोई भी रूप ले लेता है। जैसे यदि आप माउई को देखें, आपने जो मिडिल जो पैसिफिक आइलैंड जो है, पैसिफिक आइलैंड्स वाले जो उनकी एक उनकी कथाओं में माउई करके एक है। वो माउई जो है शेप शिफ्टर है। शेप शिफ्टर अर्थात कोई भी रूप धारण कर लेता है, इस उस रूप में, इस रूप में, इस रूप में। तो हम भी वास्तव में वही हैं, शेप शिफ्टर हैं हम, अलग अलग रूप धारण करते हैं, सारे रूप धारण किए हुए यहाँ पे हमने।
जो हमारा स्वरूप है वो यही है कि हमने सारे रूप यहाँ पे धारण किए हुए हैं। तो ये सारे रूप धारण करने वाले बन जाते हैं हम, इसलिए क्या भी हो जाते हैं। मुक्त चेतना वाला जो होता है वो कुछ भी कुछ भी हो जाता है, क्या भी हो जाता है, नहीं वो सब कुछ हो जाता है वास्तव में। तो वो वाली बात थी यहाँ पर। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।